नमस्कार, Bihari news में आपका स्वागत है। बिहार में कोरोना ने अपना फन फैलाना शुरू कर दिया है। समूचे देश में मामलों में हो रही वृद्धि के बाद बिहार में भी मामले अनियंत्रित हो रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से बीते दिन के पिछले 24 घंटे में जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार बिहार में कुल मिलाकर 935 मामलों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद प्रभावितों की संख्या बढ़कर दो लाख उनहत्तर हजार तीन सौ बारह पर पहुंच गई है। इसके साथ ही अगर हम प्रभावित टॉप तीन जिलों की बात करें तो राजधानी पटना में 432 मामलों की पुष्टि हुई है। इसके साथ ही जहानाबाद में तिरसठ और समस्तीपुर और पूर्णिया में बत्तीस मामले सामने आए हैं। वहीं बीते दिन के पिछले 24 घंटे में ठीक हुए मरीजों की बात करें तो कुल मिलाकर तीन सौ उनचास मरीज ठीक हो चुके हैं, जिसके बाद ठीक होने वाले मरीजों की संख्या बढ़कर दो लाख तिरसठ हजार पाँच सौ बयासी पर पहुंच गई है। जिसके बाद अगर हम रिकवरी दर की बात करें तो ये संतानवे दशमलव आठ सात प्रतिशत पर पहुंच गई है। इसके साथ ही बिहार में एक्टिव मरीजों की संख्या चार हजार एक सौ तैंतालीस पर पहुंच गई है। ज्ञात हो जारी किए गए आंकड़े के अनुसार अब तक दो करोड़ चालीस लाख उनतीस हजार ग्यारह सैंपल की जांच हो चुकी है, जिसके बाद बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर बहत्तर हजार चार सौ अट्ठारह सैंपल की जांच की गई है। हालांकि इस बीमारी के कारण अब तक कई लोगों ने अपनी जान भी गंवाई है। जान गंवाने वालों की संख्या देश में तो लाखों पर पहुंच गई है। वहीं बिहार की बात करें तो कुल मामले मिलाकर के पंद्रह सौ छियासी लोगों की जान जा चुकी है। कोरोना के इस माहौल में वैक्सीनेशन को बढ़ावा दिए जाने की बात हो रही है। बिहार में अब तक वैक्सीन लेने वालों की संख्या की बात करें तो दोनों डोज को मिलाकर के अड़तीस लाख दो हजार संतावन डोज दिए जा चुके हैं। सिर्फ बीते दिन के पिछले 24 घंटे की बात करें तो कुल मिलाकर दोनों डोज को अगर हम देखें तो दो लाख सत्तासी हजार पाँच सौ छिहत्तर डोज दिए जा चुके हैं, जिसके तहत पहले डोज के तहत दो लाख सत्तर हजार ग्यारह मरीजों ने पहला डोज लिया है। वहीं दूसरे डोज के तहत सत्रह हजार पाँच सौ पैंसठ लोगों ने दूसरा डोज लिया है। वहीं अब अगर हम बिहार में जिलेवार कोरोना प्रभावितों की संख्या की बात करें, अररिया में छः, अरवल में तीन, औरंगाबाद में छब्बीस, बांका में दो, बेगूसराय में बाईस, भागलपुर में बाईस, भोजपुर में तेरह, बक्सर में पाँच, दरभंगा में दस, ईस्ट चंपारण में आठ, गया में बत्तीस, गोपालगंज में बारह, जहानाबाद में तिरसठ, कैमूर में आठ, कटिहार में सात, खगड़िया में आठ, किशनगंज में तीन, लखीसराय में एक, मधेपुरा में ग्यारह, मधुबनी में पाँच, मुंगेर में पाँच, मुजफ्फरपुर में बत्तीस, नालंदा में पंद्रह, नवादा में बारह, पटना में चार सौ बत्तीस, पूर्णिया में बत्तीस, इसके साथ ही रोहतास में बारह, सहरसा में बारह, समस्तीपुर में बत्तीस, सारण में बीस, शेखपुरा में दो, सीतामढ़ी में पंद्रह, सिवान में नौ, सुपौल में दो, वैशाली में अट्ठारह और वेस्ट चंपारण में ग्यारह मामलों की पुष्टि हुई है। इसके साथ ही बाकी ऐसे सात संक्रमित हैं जो दूसरे राज्यों के हैं, लेकिन इनका सैंपल बिहार के ही अलग-अलग जिलों में कलेक्ट किया गया है। कोरोना के मामलों में बेशक बढ़त देखने को मिल रही है, एहतियाती कदम उठाए जाने की सख्त जरूरत है। ध्यान रहे, टीका लेने से आप कोरोना से बच सकते हैं, कोरोना से ठीक नहीं हो सकते। इसीलिए मास्क जरूर पहने, दो गज की दूरी का भी पालन जरूर करें। आज के इस वीडियो में बस इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।